स्री अर्विन सावन जी अधियर लोगसभा के अध्यक्ष जी इधर से इधर बिला साब मैं सह दिल से आपका अभिनन्दन करता हूँ पहली तो बात इसे कि आपको हमने पांच बर से अनुभों लिया है पुराने सदन में नए सदन में और दुबारा फिर उस न्याएजिश जैसे पद पर विराजबान हुए हो दिल से आपका अभिनन्दन करता हूँ लेकिन अपेक्षा करता हूँ कि जिस धंग से कुछ जैसे आदरने प्रदान मंतरी जी ने कहा कुछ कानून पास किये गए उस कानून में एक कानून पास गया इलेशन कमिश्नर का वो कानून भी जब हम सस्पेंट हुएते तब पास हुआ जिसमें नियाए देने की प्रक्रियाद जहां होती है कानून बनाने वाले हम हैं और वही कानून जब बनल जाते हैं तभी तो सविदान की बात आती है और सविदान की सुरक्षा के लिए इंडिया अलाइंस बना मैं आपसे इतनी हपेक्षा करता हूँ हर हम जब बोलते तो शब्दों में भी और खास करके सत्ता पक्षे शब्दों में जान होनी चाहिए शब्दों में शान भी होनी चाहिए और वचनपुर्ती जो दी दी है ह करनी चाहिए जो जो वचन हमने दिये हैं वो करनी चाहिए हमने देखा है कि संकट काल में भी जब सरकार की तरफ से बदद नहीं मिलती है तब बहुत बुरा लगता है अभी सभी हम अपेक्षा करते हैं उन्हेंने सेक्विलर शब्दू किया मैं सबानता से हूं सात्यंतर सबानता यह सारा हमें सविधान ने दिया हुआ है और चाहता हूं बस एक अपेक्षा करता हूं हम हामनी चाहते हैं है और हम जो दिवारे खड़ी कर रहे हैं वो दिवारे हाथ तो तेनी चाहिए हम सब इंसानियत के नाते मनिपूर का हद्सा होता है और आसू भी नहीं बहते तो बुरा लगता है किसान मरते हैं इतनी बड़ा अंदोल उन्टा है फिर भी सवयधना नहीं जता जी जाती है इस सदन में सवयधना जता ली जाएं नहीं जाता ही जाती तब बुरा लगता है बेरोजगार रस्ते पे घुम रहा हैं फिर भी सदन उनको न्याईन नहीं दे पा रहे हैं तब जाएगी तब अपेक्षा करते हैं आप अमें अनुम्पति दे और आश्वर्ट करते हैं, यह सदन चलना ही चाहिए, कोई दूआ उस पे कोई दो राइदे होनी चाहिए, लेकिन सदन किस लिए चलिए? सर्वा सामन ने जंता को न्याय मिलना चाहिए, वही अपेक्षा करता आप अभी बहुत अनुववी हुए हो और मैं अपेक्षा करता हूँ स्वविदाना जता कर आप अमें नियाई देंगे स्वविदान की रक्षा करने के लिए जब भी आप गड़े होंगे आप अमें आशिरवाद देंगे जाहिए में जायम आपके करते हो झाले हैं